हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है विकास। आज की इस वीडियो में हम जानेंगे Pnb One App से हम स्टेटमेंट कैसे निकालें, Pnb One App से हम स्टेटमेंट डाउनलोड कैसे करें। आइए जानते हैं। सबसे पहले आप इसे एक्टिवेट कर लीजिएगा और इसे यूज़ करते हैं आप तो आईडी वगैरह बना लीजिएगा, तभी ये काम करेगा। और अपना जो पासवर्ड है एम पिन उसे डाल दीजिए। मैं डाल दिया है और इसे ओपन कर लिया है। अब यहाँ पे मुझे अपना जो स्टेटमेंट है डाउनलोड करना है। सबसे पहले सेविंग अकाउंट दिखाई देगा, इस पे आइए। आने के बाद कितना बैलेंस है वो दिख जाएगा। यहाँ पे इस पे टच करिए। इस पे टच करने के बाद आपके पास ऐसा पेज आ जाएगा। नीचे आपको मिलेगा गेट स्टेटमेंट, इस पे जाइए। आने के बाद ऐसा पेज मिल जाएगा। यहाँ पे आप ऑल सिलेक्ट कर सकते हो। यहाँ पे लिखा है शो लास्ट ट्रांजैक्शन, आप कितने ट्रांजैक्शन देखना चाहते हो। यहाँ लिखा है लास्ट वीक, एक हफ्ते की ट्रांजैक्शन, एक हफ्ते की स्टेटमेंट, एक महीने की स्टेटमेंट लास्ट मंथ की, या कस्टम रेंज। यहाँ से आप डेट सिलेक्ट कर लीजिए। जैसे कि ये डेट सिलेक्ट कर लेता हूँ मैं यहाँ पे 3 अप्रैल से लेके आज 21 तारीख है सितंबर का, तो मैंने डेट सिलेक्ट कर ली है। ध्यान रखिएगा डेट सही से सिलेक्ट करिएगा और यहाँ पे ऑल सिलेक्ट रखिएगा। आप यहाँ पे फिल्टर लगा सकते हो, पर मैं कुछ नहीं करता। बाकी आपको अपने हिसाब से सेट करनी है तो कर सकते हो। व्यू स्टेटमेंट पे टच करते हैं, थोड़ा सा वेट करते हैं और यहाँ पे हमारी स्टेटमेंट आ जाएगी। थोड़ा सा वेट करते हैं, यहाँ पे हम स्टेटमेंट आ चुकी है तो यहाँ पे देख सकते हो। अगर आपको डाउनलोड करना है तो पीडीएफ वाले ऑप्शन पे टच करिएगा और यहाँ पे आपका पीडीएफ यहाँ पे डाउनलोड हो जाएगा। इसे आप सेव कर लीजिए और फिर इसे ओपन कर लीजिए। ओपन करने के बाद यहाँ पे आपका पासवर्ड दिखाएगा। अब पासवर्ड क्या है बताता हूँ। देखिए, हमने इसे एप्लीकेशन से डाउनलोड किया है तो हमारा जो पासवर्ड होगा वो हमारा यूज़र आईडी होगा। अगर आपका यूज़र आईडी काम ना करें तो आपको अपने अकाउंट नंबर का तो आपको अपना बैंक अकाउंट नंबर डालना है। मैं डालता हूँ अपना बैंक अकाउंट नंबर, देखता हूँ क्या है इसका पासवर्ड। तो मैंने अपना बैंक अकाउंट नंबर डाला है। ओपन पे टच करते हैं तो मेरा अकाउंट नंबर यहाँ पे आ चुका है, सब चीज़ें आ चुकी हैं, मैं ब्लर कर रखा है। अगर आप इससे स्टेटमेंट डाउनलोड करते हो तो आपका अकाउंट नंबर, जो भी आपका अकाउंट नंबर है वो आपका पासवर्ड होएगा। पर अगर आप ऑनलाइन मंगाते हो या ऑनलाइन आता है जीमेल पे तो आपका यूज़र आईडी पासवर्ड होगा। वीडियो पसंद आई है वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं किसी नई वीडियो में।